रेम एक ऐसा अनुभव है जो कभी हारने नहीं देता और घ्रणा कभी जीतने नहीं देता। दौलत तो विरासत में भी मिल जाती है लेकिन पहचान अक्सर खुद बनानी पड़ती है। हमेशा उस इनसान के साथ गलत होता है जो सब को खुश रखना चाहता हूँ। इनसान दो लोगों से हमेशा हार जाता है एक अपनी परिवार से और दूसरा अपनी पसंद के इनसान से। जिससे उम्मीद हो अगर वही दिल दुखा दे तो पूरी दुनिया से भरोसा उठ जाता है। जब तक एक दूसरे की मदद करेंगे कभी नहीं हारेंगे चाहे ब्यपार हो परिवार हो या फिर समाज। सोचने दे जमाने को जो सोचना है अगर तेरा दिल सच्चा है तो नाज कर खुद पर। जरूरी नहीं हर इंसान प्यार में ही रोए कुछ घर के हालात भी रुला देते हैं। जिन्दगी जीने के लिए बनी थी और हमने सूचने में गुजार दी। उनकी आँखों में कभी आशु मत देना जिन्होंने खुद हार कर आपको जिताया है। भावक लोग संबंध को संभालते हैं। प्रैक्टिकल लोग संबंध का फायदा उठाते हैं। और प्रोफेशनल लोग फायदा देखकर ही संबंध बनाते हैं। बात जब भी सुकून की होगी याद हमेशा मा आएगी। हर बुरे वक्त के बाद एक अच्छा वक्त दस्तक देता है। बस बुरे वक्त में खुद को सकरात्मक बनाए रखना। उम्र में सम्मान जरूर मिलता है पर आदर तो आपके ब्योहार से ही मिलेगा। पलट कर जवाब देना बेसक गलत है लेकिन सुनते रहो तो लोग बोलने की हदे भूल जाते हैं। सही लोग अगर साथ हो तो बुरे दिन भी अच्छे बन जाते हैं। संसार को छोड़ने से परमात्मा नहीं मिलता परंत परमात्मा के मिलने से दुनिया अपने आप छूट जाती है। इस्वर का नाम सभी लेते हैं परंत इस्वर का नाम लेने भर से इस्वर को पाया नहीं जा सकता। आदमी भगवान से लाखो करोडों की चाहत रखता है लेकिन जब मंदिर जाता है तो जेब में सिख्के ढूंडता है एक भगवान ही हूते हैं जो हमारा साथ कभी नहीं छोड़ते बाकी लोग तो हमारे जीवन में आते जाते रहते हैं कोई भी महान व्यक्ति आउसरों की कमी के बारे में सिकायत नहीं करता इस स्वर तो कड़कड में हैं फिर भी इनसान इन्हें मंदिरों मस्जिदों और चर्च गुरु द्वारों में ढूंडता है उम्र छोटी है तो क्या जिन्दगी का हर एक मंजर देखा है हरे भी मुश्कुराहटें देखी हैं बगल में खंजर भी देखा है जिन्दगी में सारा जगड़ा ही क्वाहिसों का है ना तो किसी को गम चाहिए और ना ही किसी को कम चाहिए कुछ नहीं मिलता दुनिया में मेहनत के बगएर मेरा अपना साया भी धूप में आने से मिलता है